नमस्कार, सुबह के 10 बज चुके हैं, आप देख रहे हैं MERA NOW और मैं हूँ आपके साथ श्वेता सिंह। इस बुलेटिन की शुरुआत करते हैं sensex से आ रही एक बड़ी खबर के साथ। और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, sensex और Nifty रिकॉर्ड स्तर पर ट्रेड कर रहे हैं। शुरुआती कारोबार में 275 अंकों की बढ़त के साथ sensex पहली बार 60,000 के पार चला गया, तो वहीं Nifty भी 100 से ज्यादा अंकों की बढ़त के साथ 17,900 से ऊपर ट्रेड कर रहा है। ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, पहली बार हुआ है sensex 60,000 के अंकों को क्रॉस किया है। बाजार खुलते ही 60,000 के ऊपर था। और सीधे हमारी सहयोगी डिम्पी काला हमारे साथ इस वक्त जुड़ रही हैं और ज्यादा अपडेट लेकर। डिम्पी, निश्चित तौर पर बाजार के लिए आपको बता दें ये बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता दें sensex से आ रही है। 60,000 का रिकॉर्ड तोड़ अंक sensex में उछाल देखा गया। ये पहली बार है जब ये उछाल देखा गया है। और बीएसई के साथ साथ Nifty भी आपको बता दें कि 17,900 से ऊपर ट्रेड कर रहा है इस वक्त।
श्वेता, ये पहली बार है कि जब हमने साठ हज़ार के आंकड़े को पार किया है। इससे पहले इसी साल की 21 जनवरी को हमने पचास हज़ार का आंकड़ा पार किया था और हम साठ हज़ार के आंकड़े पे हैं। कुल मिला के सिर्फ 247 दिन हमको लगे पचास हज़ार से साठ हज़ार के आंकड़े पे आने पे। और ये मैं कह सकता हूँ कि it's a pre Diwali, ये दिवाली से पहले की दिवाली है जो कि आज इंडियन stock market में इंजॉय की जा रही है। कुछ बड़ी वजह ये रही मार्केट्स के अंदर कि क्यों बाजार चला, क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल तो ओपन अप इकोनॉमी इकोनॉमी था, क्योंकि इकोनॉमी अब धीरे धीरे ओपन की जा रही है तो इसका बड़ा बेनिफिट जो है सभी कंजम्पशन वाली कंपनीज को देखने को मिल रहा है, जो कि भारत एक बहुत बड़ा कंज्यूमर भी है। दूसरा, Covid की जो थर्ड वेव है उसको लेकर अभी भी थोड़ा टेपर है, अभी लग नहीं रहा कि शायद Covid के थर्ड वेव अभी बहुत विकराल रूप हासिल कर सकती है या आगे हो सकता है, तो उसको लेकर भी मार्केट इसको एंजॉय कर रहा है। थर्ड चीज़ इसके अंदर है कि जो नंबर है वो काफ़ी एक्सपेक्टेड हैं, जो अच्छे आ सकते हैं इस बार क्वार्टरली नंबर्स, क्योंकि इस बार कंपनी ने जो ग्रोथ दिखाई, चाहे वो सेल्स के आंकड़े हों, चाहे वो रियल एस्टेट में वापस से तेजी, रिकॉर्ड रजिस्ट्रियाँ हुई हैं इस बार मुंबई के अंदर और करीब साठ हज़ार से ज़्यादा रजिस्ट्रियाँ हुई हैं सिर्फ इसी साल के अंदर ही। तो ये सब कुछ बता रहा है कि कंजम्पशन वापस प्री Covid लेवल पे पहुंच गया, तो इसका भी एक बड़ा बेनिफिट मिल रहा है। इसके अलावा ग्लोबल मार्केट्स के अंदर भी तेज़ी है जो भी अपने रिकॉर्ड स्तरों पर है, और एफ आई जिसको हम कहते हैं कि संस्थागत निवेशक जो हैं वो भी भारत के अंदर जमकर पैसा लगा रहे हैं और उनको ऐसा लगता है कि भारत एक हॉटस्पॉट है जहाँ पर हमको बहुत अच्छा पैसा लगाना चाहिए। तो ये 247 दिन के अंदर इन सभी इंडिकेटर्स का मिलकर कमाल हुआ। जो बढ़ने वाले शेयर्स थे जिन्होंने बहुत अच्छी स्ट्रेंथ दिखाई उसमें था इन्फोसिस, रिलायंस, आईसीआईसीआई बैंक, ये वो शेयर्स थे जिन्होंने बहुत अच्छी स्ट्रेंथ दिखाई। इनफैक्ट मैं बोलूँगा रिलायंस का जो मार्केट कैप है वो तो 200 अरब डॉलर का हो चुका है और टीसीएस, एचडीएफसी भी 100-100 अरब की कंपनियां अब बन चुके हैं डॉलर टर्म्स में। शेयर होल्डर की जो पार्टिसिपेशन होती है वो करीब आठ परसेंट के आसपास है, यानी कि हर सौ लोग में से जो बाजार के अंदर ट्रेड कर रहे हैं उसमें से सात या आठ लोग हम और आप जैसे हैं जिसको हम रिटेल कैटेगरी के अंदर काउंट करते हैं। सबसे ज़्यादा बढ़ने वाला शेयर था वो था बजाज फिनसर्व, टाटा स्टील और SBI, State Bank of India. और इसके अलावा मिड कैप कैटेगरी में जो बढ़ने वाले शेयर्स थे वो एनर्जी के शेयर्स थे, जेएसडब्ल्यू एनर्जी, एक रेलवे से जुड़ी हुई कंपनी आईआरसीटीसी जो टिकटिंग करती है वो करीब डेढ़ सौ परसेंट ऊपर है, एक और आई टी की कंपनी है मैक्रोटेक। इसके अलावा बजाज एमाइंस और लिंडे इंडिया जो इसी ऑक्सीजन सप्लाई किया जिसने सेकंड वेव के अंदर देश में और बड़ी कंपनी ऑक्सीजन सप्लाई करने की, उसका भी रिटर्न 203 परसेंट का रहा है। तो ये दिवाली से ठीक पहले की दिवाली है जो आज हम बाजार पे देख पा रहे हैं साठ हज़ार के रूप में।
जी बिल्कुल आपने सही कहा, दिवाली से ठीक पहले की दिवाली। फिलहाल में आपका बहुत बहुत शुक्रिया।